हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। अब आपकी डिमांड थी ड्रोन इंडस्ट्री के बारे में। कंपनी वो है जिनका आईपीओ झमाझम आया था तामझाम के साथ, लोगों को लिस्टिंग गेन भी दिया और आज रुला रहा है। बहुत बड़ी लर्निंग मिलेगी, पहले जानते हैं और फिर लास्ट में उस लर्निंग को रखेंगे। 2007 में कंपनी शुरू हुई थी, डायरेक्टली इन्वॉल्व है ड्रोन में, 50% मार्केट शेयर है इंडिया में। यही वो रीज़न था कि झमाझम वाला वर्ड मैंने यूज़ किया। और मैपिंग, सर्वे, सिक्योरिटी, सर्विलांस, हर जगह इनके ड्रोन का यूज़ हो रहा है। ठीक है, इंपॉर्टेंट डेटा निकालते हैं जिससे इनके क्लाइंट के बिजनेस को यूजफुल इंसाइट्स मिल सके, फ्यूचर की प्लानिंग कर सके इनके मदद से। वहाँ पर अगर इनके पीपीटी पे जाते हैं, इनके प्रोडक्ट को हमने दिखाने की कोशिश की है कि इनके प्रोडक्ट आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं, निंजा यूएवी, राइनो यूएवी और डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट हैं। कंपनी का जो 92% का रेवेन्यू है डिफेंस से आता है और 8% सिविल से, यानी डिफेंस है। झमाझम समझ पा रहे हो? तो Q3 कॉन कॉल पे अगर हम आते हैं जो मैनेजमेंट का है, तो improved global ranking as a dual use drone manufacture, ठीक है, सेवन्थ से फिफ्थ पे आ गए। Officially certified as a great place to work, बहुत अच्छा जगह है काम करने के लिए, ठीक है। और ये जो रिपोर्ट बना है ग्लोबल रैंकिंग वाला, ये यूरोप में एक एंटिटी है जो हर साल पब्लिश करती है वर्ल्ड के सारे ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के डेटा के बेस पर, ठीक है। और इनका जो ड्रोन है सिविल और डिफेंस दोनों जगह यूज किया जाता है, तो डुअल यूज मैन्युफैक्चरिंग का मेन सेंस यही आया। उसके बाद grant of seven new patent showcasing innovation, seven new patent इनके पास है जो इनोवेशन को बता रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट है plan to expand North America operation, North America में भी काम चालू करना है। और अगर हम ऑर्डर बुक की बात करें तो 175.8 करोड़ का ऑर्डर बुक है 31 दिसंबर 2023 के मुताबिक, जो मैंने यहाँ पर दिखाने की कोशिश की है। तो सबसे पहले तो ये वो है, तो कौन-कौन ideaforge में फंसे हैं पहले वो बताइए, और इसके फंडामेंटल पे जाने से पहले हम उस लर्निंग को डिस्कस कर लेते हैं। ये देख ही रहे हो ना, गिरा जा रहा है, संभलने का तो है ही नहीं, कहानी संभलने का है ही नहीं। इससे पहले लर्निंग ये समझ लीजिए कि वैल्यूएशन क्या होता है। आईपीओ जब आता है ना, बहुत झमाझम आता है, लोग समझ नहीं पाते, लोग दीवाने, ड्रोन की कंपनी है, नंबर वन है, इंडिया में बेस्ट है, ये वो करके झमाझम होता है, लोग फंसते हैं। और अनाप शनाप वैल्यूएशन आज नहीं तो कल एडजस्ट होना है। आप जितने भी आईपीओ हैं उसमें 80% आईपीओ पे नजर डालेंगे तो आईपीओ लिस्टिंग गेन बम बम, और उसके बाद झमझम, जिसमें लोग फंस के सारे पैसे खो देते हैं। और उसका एक बेहतरीन एग्जांपल है। बट लर्निंग क्या है, कंपनी तो अच्छी है, लेकिन क्या कंपनी अच्छी है इसका मतलब हम उसको किसी भी भाव पे खरीद ले? नहीं ना। इसीलिए वैल्यूएशन इंपॉर्टेंट आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग है, इसको अपने डायरी में, अपने जहां नोट करना हो ये नोट करें, बहुत इंपॉर्टेंट आएगा किस तरीके से गिर रहा है, क्योंकि ये नीचे का पता है पूरा सपोर्ट लेवल बन रहा है और ये टूटेगा तो वापस सपोर्ट लेवल कहता है, जो सपोर्ट लेवल की स्टडी है कि ये टूटेगा तो फिर गिरेगा। दैट्स द पार्ट. और यही चीज हमें समझने की जरूरत है। वीकली देख लो, यहां से ये देखो, ये देख रहे हो, ये देखो ऐसे, ये देखो। तो this is the most important part जहां पे हमें ये चीज समझना चाहिए। बाकी तो वही है कि जो जितना समझेंगे मार्केट में कमाएंगे और मार्केट के पीछे भागेंगे तो सिर्फ गंवाएंगे। इनके वैल्यूएशन पे आ जाइए, स्टॉक पी 102, इंडस्ट्री पी 70, महंगा, सुपर महंगा, ठीक है। अगर हम प्रॉफिट लॉस पे आते हैं, ओपीएम परसेंटेज निगेटिव था, बट आप ही खुद ही देख लो, मार्च 2023 26%, टीटीएम 17%, ट्रेलिंग 12 मंथ 17%। मैंने क्या सिखाया, ओपीएम परसेंटेज अगर बढ़ता हुआ है तो ग्रो करेगा, वरना गिरेगा। शेयर गिर रहा है आपके सामने, मैं कुछ नहीं बोल रहा, जो है आपके सामने। वहीं पे नेट प्रॉफिट आप देखो गिर रहा है। कंपनी अच्छी है, अच्छा बात है ना, बट वो क्या कर रही है, किस तरीके से कर रही है, ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट आता है। प्रमोटर होल्डिंग देख लो 29.33% है, डीआईआई के पास 2.75% है, एफआईआई के पास 2.75% है, डीआईआई के पास 3.76% है और पब्लिक के पास 64% है। अब ये जो मार्जिन आया उतना फ्लक्चुएटिंग क्यों है? तो मैनेजमेंट ने कहा है कि ओपीएम परसेंटेज का रीजन जो बताया कि मार्जिन डिपेंड करता है कॉन्ट्रैक्ट के मार्जिन पर, जैसा कॉन्ट्रैक्ट वैसा मार्जिन। अभी रिसेंट क्वार्टर में कंपनी ने नंबर ऑफ एम्प्लॉय लगभग 72% ज़्यादा बढ़ाए हैं 30 जून 2023 के कंपैरिजन में, जैसे उनके ओपीएम परसेंटेज पर असर दिखा है। लेकिन मैनेजमेंट का कहना है कि आने वाले टाइम में 25 से 30% तक रहेगा, ये मैनेजमेंट का कहना है। इसे क्या करना है, मैं अगर देसी भाषा में बात करूँ ना, मैं ज़्यादा अंदर घुसने की कोशिश नहीं करता, मैं सिंपल देखता हूँ कि भैया तुम किस वैल्यू पे दे रहे हो। जैसे आप सिर्फ एक चीज सोचो कि किस वैल्यूएशन पे धंधा हो रहा है, सही वैल्यूएशन पे धंधा हो रहा है तो वेरी गुड, नहीं हो रहा है तो एक रुपये ना लगाओ अगर स्टॉक मार्केट में जिंदगी भर रहना है तो। ये बात लोग इसलिए नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनको लगता है कि मैं रह गया, मैं रह गया, ये छूट गया। अरे एक ट्रेन जाएगी, दूसरी आएगी, दूसरी जाएगी, तीसरी आएगी, मार्केट कहीं नहीं जा रहा है, भाग रहे हैं सिर्फ हम। याद रखिएगा इस लर्निंग को। तो दिस इज द पॉइंट जहां पर बताना मेरा काम था, एंड आई होप अब आप रिलेट कर पाए होंगे कि मैं क्यों कहता हूं कि मैं बाय सेल टिप्स नहीं देता हूं, मैं एक आंख खोलने वाला काम करता हूं आप लोगों के लिए।